नमस्ते, हाय गाइस, आज आपके लिए लाए हैं BA, bsc और bcom 4th semester के physical education and yoga। ठीक है, unit थर्ड है, फोर्थ नंबर वीडियो है आपकी। ठीक है, सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम में वी वी आई हैं। ठीक है, तो सभी लोग इसको देखेंगे। टॉप 25 क्वेश्चन आपके कराए जाएंगे इससे रिलेटेड लगभग, तो सभी लोग माइंड कंसंट्रेट करके इस पर फोकस बनाएंगे। ठीक है, तो इससे पहले मैं एक रिक्वेस्ट करता हूं कि आप जो है वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। तब तक के लिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन जो है आपका फर्स्ट नंबर स्क्रीन पे क्या रहने वाला है। क्वेश्चन नंबर ये है कि कौन सा आसन नहीं है, कौन सा आसन नहीं है? सिंहासन, नौकासन, भ्रामरी, पद्मासन। कौन सा आसन नहीं है, यही पूछ रहा है ना। तो जो आसन नहीं है <coughs> दोस्तों वह ये है कि भ्रामरी, भ्रामरी कोई आसन नहीं है और ये सभी आसन हैं। ठीक है, सिंहासन, नौकासन और पद्मासन। पद्मासन रिपीटेड क्वेश्चन ये है। ठीक है, चलिए पीछे भी वीडियो में बताया गया है। अब देखिए यहाँ सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, वह ये कह रहा है कि एक योगी के लिए सबसे अच्छा योगासन होता है सिद्धासन, श्वासासन, मर्कटासन, पद्मासन। सिद्धासन होता है एक योगी के लिए, ये मैंने पिछले वीडियो में बताए हुए हैं, उसको आप लोग देखेंगे, बहुत अच्छी तरह से डिटेल्स में बताया गया है। सिद्धासन जो है वह कौन सा आसन होता है, कैसे होता है। सिद्धासन सर्वप्रथम दंडासन में बैठ जाते हैं और तत्पश्चात बाएं पैर को मोड़कर उसकी एड़ी को शीशन के ऊपर रख लेते हैं और फिर दाएं पैर को मोड़कर बाएं पैर के ऊपर रख लेते हैं सिद्धासन में दोस्तों। ठीक है, तो इसमें समझाएं हम, फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं। और फिर यह भी सिद्धासन ही कहलाता है। यह सभी आसनों में क्या होता है, सबसे महत्वपूर्ण तथा सभी प्रकार की सिद्धियों को प्रदान करने वाला जो है एकमात्र साधन होता है। सभी प्रकार की सिद्धियों को प्रदान करने वाला एकमात्र साधन होता है। एकमात्र जो है क्या होता है, साधन सभी प्रकार की सिद्धियों को प्राप्त करने वाला एकमात्र साधन होता है, वह सिद्धासन होता है। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। थर्ड नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, वह ये है कि निम्नलिखित में से कौन सा अष्टांग योग का अंग नहीं है? नियम, धारण, तत्वज्ञान, प्रत्याहार। कौन सा अष्टांग योग का अंग नहीं है, यही पूछा है ना आपसे। <coughs> अष्टांग योग का अंग नहीं है कौन सा? तो अष्टांग योग, योग का जो अंग नहीं है वह कौन सा है, बताइए, बताइए कमेंट लगा के आंसर दीजिए आप लोग। कौन सा अष्टांग योग का अंग नहीं है? तो यह जो है तत्वज्ञान। तत्वज्ञान क्या है? अष्टांग योग का अंग, अंग नहीं है। यह आपका सी नंबर ऑप्शन क्लियर है, ठीक है। अब बढ़ते हैं फोर्थ नंबर क्वेश्चन की ओर। फोर्थ नंबर देखिए, यहाँ क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है कि अष्टांग योग के भाग हैं दो, चार, छः, आठ। अष्टांग योग के जो भाग हैं वह कौन कौन से हैं? दो, चार, छः, आठ। अष्टांग योग के जो भाग हैं वह आठ हैं। अष्टांग योग के कि-, कितने भाग हैं? आठ हैं, ठीक है। आठ भाग हैं अष्टांग योग के, ठीक है। और कौन कौन से हैं देखिए यहाँ अष्टांग योग के आठ यो, <clears throat> योगांग हैं। आठ क्या हैं? योगांग हैं, ठीक है। अब देखिए कौन कौन है आठ। पहला नंबर जो है वह क्या है बताइए तो। पहला नंबर जो है यम, ठीक है। और सेकंड नंबर नियम, थर्ड नंबर आसन, फोर्थ नंबर क्या है? यम, नियम, आसन। और फोर्थ नंबर क्या है बताइए तो? प्राणायाम, प्रत्याहारा, प्राणायाम। फिफ्थ नंबर प्रत्याहारा, सिक्स्थ नंबर क्या होगा बताइए तो? प्रत्याहारा। छह नंबर क्या होगा? तो छह नंबर जो है वह आपका धारणा, सात नंबर ध्यान, और आठ नंबर क्या होगा? समाधि।
आठ नंबर जो है वह समाधि है। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहारा, धारणा, ध्यान, समाधि, ये आठों हैं अष्टांग योग के भाग हो जाते हैं, यह योगांग हो जाते हैं। ठीक है, समझ गए आप लोग, बहुत अच्छे। अब देखिए यहाँ चलते हैं आगे की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फिफ्थ नंबर क्वेश्चन आपका क्या है, हठ योग का शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है। हठ योगी प्रदीपिका, हठ योग मंजूषा, हठ योग ग्रंथावली, इनमें से कोई नहीं। हठ योग का शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है। पांच नंबर, हठ योग का शास्त्रीय ग्रंथ जो है वह कहलाता है, क्या कहलाता है? हठ योग ग्रंथावली। हठ योग ग्रंथावली, सी नंबर ऑप्शन आपका राइट है। हठ योग का शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है हठ योग ग्रंथावली जो है यह शास्त्रीय ग्रंथ कहलाता है हठ योग का। ठीक है, अब देखिए छह नंबर क्या कह रहा है, छह नंबर, छह नंबर क्वेश्चन है वह क्या है, <coughs> योगासन का प्रारंभ किससे माना जाता है अथवा कौन योग निर्माता के रूप में विख्यात है? योगासन का प्रारंभ किससे माना जाता है अथवा कौन योग निर्माता के रूप में विख्यात है? विश्वामित्र से, विष्णु से, श्री कृष्ण से, शिव जी से। योगासन का प्रारंभ किससे माना जाता है अथवा कौन योग निर्माता के रूप में विख्यात है? विश्वामित्र, विष्णु से, श्री कृष्ण से, शिव जी से। बताइए तो। तो योगासन का प्रारंभ जो माना जाता है वह शिव जी से माना जाता है दोस्तों। तीन नंबर ऑप्शन आपका राइट रहने वाला है। योगासन का प्रारंभ किससे माना जाता है? तो शिव जी से, शंकर भगवान से। वही योग मुद्रा में क्या रहते थे? लीन रहते थे। ठीक है, अब देखिए यहाँ सात नंबर क्वेश्चन आपसे है, योग का अर्थ क्या है? योग का अर्थ है शरीर को स्वस्थ रखना, आत्मा को परमात्मा से जोड़ना, शरीर का विकास करना, इनमें से कोई नहीं। बताइए योग का अर्थ क्या होगा? <coughs> योग का जो अर्थ होगा दोस्तों वह आत्मा को परमात्मा से जोड़ना ही योग का अर्थ होता है। बी नंबर ऑप्शन आपका राइट रहने वाला है। ठीक है, अब देखिए आठ नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है, वह ये है कि शुद्ध क्रिया को किस नाम से जाना जानते हैं? शुद्ध क्रिया को किस नाम से जानते हैं? योग, षष्ठकर्म, प्राणायाम, उपयुक्त सभी। शुद्ध क्रिया को किस नाम से जानते हैं? बताइए। शुद्धि क्रिया को षष्ठकर्म के नाम से जानते हैं। शुद्ध क्रिया को ये कितने प्रकार के होते हैं? छह प्रकार के होते हैं। कई बार क्वेश्चन में आपको रिपीट कराया गया पिछले वीडियो में भी। ठीक है, जल नीति क्रिया, दूध क्षीर दूध नीति क्रिया, ये सब है ना। ठीक है, स्वमूत्र, गौमूत्र, तैल और घृत, ये शुद्ध क्रिया षष्टकर्म के छह प्रकार माने जाते हैं, ठीक है। अब बढ़ते हैं नौ नंबर क्वेश्चन देखते हैं। नौ नंबर क्वेश्चन जो है आपसे क्या पूछा है। नौ नंबर क्वेश्चन, नौ नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों वह ये है कि योग के कितने चरण हैं जो शरीर, मस्तिष्क और आत्मा के शुद्धिकरण को निश्चित करते हैं। योग के कितने चरण हैं जो शरीर, मस्तिष्क और आत्मा के शुद्धिकरण को निश्चित करते हैं? आठ, सात, नौ, इनमें से कोई नहीं। बताइए तो योग के कितने चरण हैं, बताइए। नौ नंबर का आंसर। तो योग के जो चरण है दोस्तों वह आपके कितने चरण हो जाते हैं योग के, बताइए तो। आपके आठ चरण होते हैं योग के। ए नंबर ऑप्शन आपका क्लियर है। आठ चरण जो है योग के हैं, शरीर, मस्तिष्क और आत्मा के शुद्धिकरण को निश्चित करते हैं। अब देखिए दस नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। दस नंबर क्वेश्चन है, हठ योग। हठ योग वह योग है जिसके द्वारा प्राप्त होता है। हठ योग वह योग है जिसके द्वारा प्राप्त होता है ज्ञान एवं प्यार, शारीरिक एवं मानसिक शुद्धि, भक्ति, इनमें से कोई नहीं। हठ योग वह योग है जिसके द्वारा प्राप्त होता है। दस नंबर का आंसर लगाइए आप लोग। <coughs> तो हठ योग वह योग है जिसके द्वारा प्राप्त होता है क्या? शारीरिक एवं मानसिक बुद्धि का विकास होता है। हठ योग के द्वारा क्या होता है? शारीरिक एवं मानसिक बुद्धि का विकास हो जाता है, ठीक है। अब देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन वह ये है कि मानसिक विकृतियों से मुक्ति दिलाता है। मानसिक विकृतियों से मुक्ति दिलाता है योग, निद्रा, संगीत, खेल। मानसिक विकृतियों से मुक्ति दिलाता है योग, निद्रा, संगीत और खेल। ग्यारह नंबर का आंसर बताइए। तो मानसिक विकृतियों से जो मुक्ति दिलाता है वह कौन है? वह है का? वह योग है दोस्तों। योग जो है मानसिक विकृतियों से मुक्ति दिला देता है, ठीक है। अब देखिए बारह नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछ रहा है। बारह नंबर क्वेश्चन जो है दोस्तों वह ये है कि मानसिक तनाव दूर करने का सर्वश्रेष्ठ साधन क्या है? निद्रा, योग, संगीत, धूम्रपान। तो योग ही है मानसिक निद्रा को दूर करने का सबसे साधन योग है। योग अंतर्राष्ट्रीय दिवस, योग अंतर्राष्ट्रीय दिवस 21 जून को मनाया जाता है दोस्तों। कब मनाया जाता है? 21 जून को योग अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया जाता है, ठीक है। अब बढ़ते हैं आगे की ओर, तेरह नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम। तेरह नंबर क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, वह ये कह रहा है योगियों द्वारा सिद्धासन प्रमुख रूप से अपनाया जाता है ध्यान के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, प्रार्थना के लिए, उपयुक्त सभी के लिए। योगियों द्वारा सिद्धासन प्रमुख रूप से अपनाया जाता है ध्यान के लिए, शरीर को स्वस्थ रखने के लिए, प्रार्थना के लिए, उपयुक्त सभी के लिए, ठीक है। तो योगियों द्वारा सिद्धासन का प्रमुख रूप से उपयोग किया जाता है किसके लिए? <clears throat> उपयुक्त सभी के लिए। उपयुक्त सभी के लिए क्या होगा? सिद्धासन का प्रयोग यही होगा ना कि सभी के लिए जो है सिद्धासन का प्रयोग योगियों द्वारा किया जाता है, है ना। बताइए तो, शरीर का योग का जो है क्या किया जाता है? <clears throat> सिद्धासन का प्रयोग किया जाता है उपयुक्त सभी के लिए। अब देखिए यहाँ आगे बढ़ते हैं, चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं। आसनों से लाभ होता है, आसनों से लाभ होता है शारीरिक, मानसिक, आध्यात्मिक, उपयुक्त सभी। तो सभी लाभ होते हैं आसनों से। आसनों से क्या होते हैं? सभी लाभ होते हैं आप, शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक, ठीक है। अब बढ़ते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। पंद्रह नंबर देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है। वह ये कह रहा है कि योगस्य चित्त योगस्य वित्त वृत्ति निरोध किसने कहा है? भगवान श्री कृष्ण ने, महर्षि पतंजलि ने, महर्षि अरविंद ने, महात्मा गांधी ने। योगस्य वित्त वृत्ति निरोध, योगस्य वृत्ति वृत्ति निरोध किसने कहा है, वही पूछ रहा आपसे। तो योगस्य वृत्ति वृत्ति निरोध जो कहा है दोस्तों वह महर्षि पतंजलि ने कहा है। महर्षि पतंजलि ने ऐसा कहा है दोस्तों, ठीक है। अब देखिए सोलह नंबर क्वेश्चन है आपका क्या, वह ये है कि शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की दृष्टि के लिए कौन सा आसन सर्वश्रेष्ठ है? सर्वांगासन, पद्मासन, धनुरासन, शवासन। बताइए शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की पुष्टि के लिए कौन सा अंग आसन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है? सोलह नंबर का आंसर बताइए आप लोग। सोलह नंबर का आंसर बताना है। एक क्वेश्चन यहाँ था दोस्तों, कौन सा?
और नीचे आ जाते हैं, लाभ होता है एक। योगियों द्वारा सिद्धासन प्रमुख रूप से अपनाया जाता है, तो इसमें जो आंसर होगा वह क्या होगा आपका, देखिए यहाँ बता रहे हैं हम, लगभग जो है आंसर कुछ जहाँ तक जो है ध्यान के लिए होगा। योगियों द्वारा तो ध्यान ही केंद्रित करने के लिए किया जाता है ना, स्वास्थ्य लाभ के लिए थोड़े किया जाता है, और प्रार्थना के लिए भी नहीं, ध्यान केंद्रित करने के लिए, ध्यान के लिए जो है सिद्धासन का प्रयोग किया जाता है। तेरह नंबर का ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे। अब देखिए ये था क्वेश्चन ना, हाँ, शरीर के सभी अंगों के व्यायाम की दृष्टि के लिए कौन सा आसन सर्वश्रेष्ठ आसन है, ठीक है। तो ये मैंने बताया है आपको सोलह नंबर का आंसर सर्वांगासन होगा दोस्तों। क्या होगा? सर्वांगासन जो है शरीर के सभी अंगों की दृष्टि के लिए यह आसन सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। अब देखिए सत्रह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्राणायाम। प्राणायाम जो है एक क्रिया है श्वसन की, मस्तिष्क की, जीवन शक्ति की, उपयुक्त सभी की। प्राणायाम एक क्रिया है, किसकी क्रिया है बताइए तो। सत्रह नंबर का आंसर, सत्रह नंबर का आंसर जो होगा दोस्तों, इन सभी की, श्वसन की, मस्तिष्क की और जीवन शक्ति की सभी की क्रिया है प्राणायाम, ठीक है। अठारह नंबर देखिए, अठारह नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, अठारह नंबर है धारणा उपयोगी है अथवा धारणा एक अच्छा व्यायाम है एकाग्रता के लिए, बवासीर के लिए, कब्ज के लिए, मोटापे के लिए। धारणा उपयोगी है किसके लिए बताइए? धारणा जो उपयोगी है, एक अच्छा व्यायाम है एकाग्रचित करने के लिए, कंसंट्रेशन बनाने के लिए, कंसंट्रेशन को बनाने के लिए धारणा एक उपयोगी अथवा अच्छा व्यायाम हो जाता है, ठीक है। <coughs> उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए, उन्नीस नंबर क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा चतुर्योग में सम्मिलित है? राजयोग, कर्म योग, भक्ति योग, उपयुक्त सभी। कौन सा चतुर्योग में सम्मिलित है? राजयोग, कर्म योग, भक्ति योग, उपयुक्त सभी। उन्नीस नंबर का आंसर बताइए आप लोग। उन्नीस नंबर का जो आंसर हो जाता है दोस्तों वह क्या होगा? फटाफट कमेंट लगा के आंसर दीजिए आप लोग। उन्नीस नंबर का आंसर जो है वह क्या होगा? कौन सा चतुर्योग में सम्मिलित है? कौन सा जो है चतुर्योग में सम्मिलित है? तो राजयोग, कर्म योग और भक्ति योग ये सभी क्या हैं? चतुर्योग में सम्मिलित हो जाते हैं। डी नंबर ऑप्शन आपका क्लियर हो जाता है, ठीक है। बीस नंबर देखिए क्या कह रहा है, सुखासन को कहते हैं, सुखासन को जो है कहते हैं पेल्विक स्थिति, साधारण स्थिति, मृत्यु स्थिति, उपयुक्त सभी। सुखासन को क्या कहते हैं दोस्तों? बीस नंबर का आंसर क्या होगा?
सुखासन को जो है हम लोग कहते हैं साधारण स्थिति। साधारण स्थिति जो है वह सुखासन को कहते हैं। बी नंबर ऑप्शन आपका क्लियर है। अब देखिए बढ़ते हैं आगे की ओर, 21 नंबर क्वेश्चन की ओर। 21 नंबर जो क्वेश्चन है वह क्या कह रहा है, योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाता है? श्वासासन, पद्मासन, सूर्य नमस्कार, सर्वांगासन। योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाता है? 21 नंबर, वह सूर्य नमस्कार से किया जाता है योगासन का प्रारंभ। सी नंबर ऑप्शन आपका क्लियर है। योगासन का प्रारंभ किस आसन से किया जाता है? सूर्य नमस्कार से योगासन का प्रारंभ जब हम लोग करते हैं तो सूर्य नमस्कार ऐसे करके, और तब जो है सूर्य नमस्कारम, ये भी योगाभ्यास है ऐसे करके, और तब इसका प्रयोग हम लोग योग, योग स्टार्ट करते हैं। ठीक, अब देखिए 22 नंबर क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है। 22 नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों वह ये है कि शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण व्यायाम किसे जाना जाता है? पद्मासन को, वज्रासन को, सूर्य नमस्कार को, शीर्षासन को। 22 नंबर का आंसर क्या होगा? शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण व्यायाम किसे जाना जाता है? तो सूर्य नमस्कार को शरीर के सभी अंगों का संपूर्ण व्यायाम जाना जाता है। सूर्य नमस्कार को सभी अंगों के संपूर्ण व्यायाम जाना जाता है, सूर्य नमस्कार को। 23 नंबर देखिए, 23 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। 23 नंबर क्वेश्चन, 23 नंबर जो क्वेश्चन है दोस्तों वह ये है कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस कब मनाया जाता है? 21 अप्रैल को, 21 मई को, 21 जून को, 21 जुलाई को। पिछले वीडियो में भी मैंने बताया था 21 जून को जो है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है। भारत ने ही इसे स्टार्ट किया था, स्टार्टेड बाय इंडिया। पूछ देता है कौन देश द्वारा स्टार्ट किया गया था, ये इंडिया द्वारा स्टार्ट किया गया था ये योग दिवस, अंतर्राष्ट्रीय दिवस। ठीक है, अब बढ़ते हैं 24 नंबर क्वेश्चन की ओर। 24 नंबर क्वेश्चन जो है वह ये है कि आसन करने से क्या लाभ है? नाड़ियों एवं आंतों की सफाई, मस्तिष्क एवं शरीर को शक्ति, शरीर स्वस्थ एवं सुडौल, उपयुक्त सभी। आसन करने से क्या लाभ है? 24 नंबर का आंसर बताइए। 24 नंबर का आंसर क्या होगा? आसन करने से क्या लाभ है, यही पूछ रहा है ना। तो आसन करने से जो लाभ है दोस्तों वह नाड़ी एवं आंतों की सफाई, मस्तिष्क एवं शरीर की शक्ति, शरीर स्वस्थ एवं सुडौल, उपयुक्त सभी। तो ये सभी क्या हैं? आसन करने के आपके लाभ हो जाते हैं। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे की ओर, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 25 नंबर। 25 नंबर जो क्वेश्चन है वह ये है कि वज्रासन सहायक है पाचन विकारों में, नेत्र रोगों में, अनिद्रा विकारों में, संक्रमण में। ठीक है, वज्रासन किसमें सहायक हो जाता है, यही पूछा है आपसे। ठीक है, वज्रासन जो है इसमें सहायक हो जाता है। ठीक है, ये पूछा है आपसे, देखेंगे इसके अंतर्गत क्वेश्चन हम लोग। वज्रासन सहायक है पाचन विकारों में, नेत्र रोगों में, अनिद्रा विकार में और संक्रमण में। बताइए 25 नंबर का आंसर। तो 25 नंबर का जो आंसर हो जाता है दोस्तों वह ये हो जाता है क्या, पाचन विकारों में। पाचन विकारों में आपका वज्रासन जो है सहायक हो जाता है। ठीक है, अब बढ़ते हैं आगे की ओर, देखते हैं 26 नंबर क्वेश्चन। 26 नंबर जो क्वेश्चन है वो ये है कि क्या है, ध्यान से देखिएगा। 26 नंबर क्वेश्चन, 26 नंबर जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है आपसे क्या, नेति एक प्रकार है यौगिक षष्टकर्म का, प्राणायाम का, ध्यान का, सूर्य नमस्कार का। नेति एक प्रकार है, वह किसका प्रकार है बताइए तो। नेति जो है एक प्रकार है किसका, यौगिक षष्टकर्म का। यौगिक षष्टकर्म का जो है नेति एक प्रकार हो जाता है। 27 नंबर क्वेश्चन देखिए, 27 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है। 27 नंबर जो क्वेश्चन पूछा है दोस्तों वह ये पूछा है कि 27 नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है कि कपाल भाती से रोग दूर होता है, नेत्र मात का, मस्तिष्क का, मांसपेशियों का, हृदय का। बताइए, कपाल भाती से रोग दूर होता है, किसका रोग दूर होता है? मस्तिष्क का। मस्तिष्क का रोग जो है, है ना, तो कपाल भाती करिएगा तो दूर हो जाता है। ठीक, क्वेश्चन नंबर कितना था? इस 27 नंबर क्वेश्चन था, 27 नंबर क्वेश्चन था ये। अब 28 नंबर क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। 28 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है, ध्यान देंगे सभी लोग। 28 नंबर क्वेश्चन है वो ये है, देखिए, योगासन, योगासन जो है किस समय पर करना चाहिए अथवा योगासन करने के लिए सर्वोत्तम समय कौन सा होता है? सूर्य निकलने से पहले, दोपहर में, सूर्य निकलने के बाद और साय काल में। ठीक है, <coughs> कब करना चाहिए? तो सूर्य निकलने से पहले जो है योगासन करना चाहिए, योग करना चाहिए हमको। ठीक है, अब देखिए 29 नंबर क्वेश्चन आपसे क्या पूछा है। 29 नंबर क्वेश्चन है ये कि ध्यान देंगे, 29 नंबर क्वेश्चन ये है।
रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वाधिक लाभदायक है? पद्मासन, शीर्षासन, धनुरासन, श्वासासन। रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वाधिक लाभदायक होता है? बताइए। पद्मासन, शीर्षासन, धनुरासन, श्वासासन। उनतीस नंबर का आंसर, उनतीस नंबर का आंसर क्या होगा? रक्तचाप में कौन सा आसन सर्वाधिक लाभदायक होता है? तो वह होता है श्वासासन। श्वासासन जो है वह रक्तचाप में सर्वाधिक लाभदायक आसन है। अब लास्ट क्वेश्चन जो है तीस नंबर, तीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं हम क्या कह रहा है। तीस नंबर क्वेश्चन, ठीक है, तीस नंबर क्वेश्चन जो है आपसे पूछ रहा है कि लास्ट क्वेश्चन है तीस नंबर, ध्यान देंगे सभी लोग। मस्तिष्क को बल प्रदान करने वाला सर्वश्रेष्ठ आसन है प्राणायाम, पद्मासन, मयूरासन, धनुरासन। बताइए मस्तिष्क को बल प्रदान करने वाला सर्वश्रेष्ठ आसन कौन सा है? तीस नंबर का आंसर क्या होगा? मस्तिष्क को बल प्रदान करने वाला सर्वश्रेष्ठ आसन जो है दोस्तों वह क्या है? प्राणायाम है। प्राणायाम जो है वह मस्तिष्क को स्वस्थ करने वाला, बल प्रदान करने वाला आसन हो जाता है दोस्तों, ठीक है। तो इसके साथ ही आज की वीडियो कंप्लीट हो जाती है। पच्चीस क्वेश्चन बोला था मैंने, तीस क्वेश्चन कंप्लीट करा दिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बच्चों, तब तक के लिए थैंक्स फॉर गाइस। और वीडियो को एक बार लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर देंगे। तब तक के लिए thanks for watching, thanks to all of you, thank you very much.